हेलो दोस्तों, Powerpack Wrestling चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो चलो smackdown का quick review देखने के लिए तैयार हो जाओ। आज के दमदार smackdown की शुरुआत होती है टैग टीम गॉन्टलेट मैच से। ये match undisputed WWE tag team के नंबर वन कंटेंडर चुनने के लिए रखा गया था। मैच की शुरुआत the Brawling Brute versus the Street Profit से होती है। दोनों टीम के बीच में एक अच्छी फाइट देखने को मिलती है। कुछ अच्छे मूव के बाद ब्रॉलिंग ब्रूट अपनी जीत दर्ज कराते हैं। उसके बाद द ओसी को हराकर ब्रॉलिंग ब्रूट एलडब्ल्यूओ के साथ लड़ती है और एलडब्ल्यूओ को भी हरा देती है। अगले कॉम्पिटिटर हीट शो के टॉप डोला को शेमस की लात पड़ती है और वो वही अपने घुटने टेक देता है। यह देखकर प्रिटी डेडली के पसीने छूटने लगते हैं, क्योंकि अगले कंटेंडर प्रिटी डेडली के साथ ब्रॉलिंग ब्रिज की भिड़ंत होती है। हर बार की तरह WWE गंद मचा देती है और नए टैलेंट को मौका देकर प्रिटी डेडली को जिता देते हैं। Women's Money in the Bank ladder match के पहले जेलिना वेगा और ईवो आकाश सॉरी ईओ स्काई का मैच देखने का अवसर मिला। हर बार की तरह डैमेज कंट्रोल की कैप्टन बेली अपनी टांग अड़ाते हुए दिखी, पर बेली की टांग इस बार काम न आई और जेलिना वेगा ने 619 के साथ ईओ स्काई पर अपनी जीत दर्ज कराई। पिछले शुक्रवार को अपनी शानदार वापसी के बाद शार्लेट फ्लेयर पहली बार the great Waller effect show में दिखाई देंगी। WWE की क्वीन इस शो में WWE वुमेन्स चैंपियन असुका को smackdown में चुनौती देती है Money in the Bank pay per view के लिए। पर बियांका बेलियर की इस शो पर एंट्री होती है तो शायद अगले हफ्ते बियांका और शार्लेट का मैच देखने को मिल सकता है। इस बार smackdown पर कुछ नया मिक्स टैग टीम मैच देखने को मिला। एजे स्टाइल और मिशिन वर्सेस कैरियन क्रॉस और स्कारलेट। पिछले हफ्ते के स्कारलेट के पाउडर अटैक का बदला लेने के लिए इस बार इस मैच का आयोजन किया गया था। हर बार की तरह स्कारलेट रिंग के बाहर अपनी गतिविधियों से एजे स्टाइल का ध्यान विचलित करने में कामयाब होती है। फिर मुस्टंडा कैरियन क्रॉस एजे स्टाइल को अपने बेहतरीन मूव जैकेट क्रॉस और फर्स्ट फेस प्लांट से थ्री काउंट अर्जित करने में कामयाब होता है।
सैंटोस एस्कोबार और एलए नाइट के बीच में एक शानदार मुकाबला होने जा रहा है। सैंटोस एस्कोबार एक कुछ अच्छे फ्लाइंग मूव्स करते हुए दिखाई देते हैं, वही एलए नाइट उसे अच्छी तरह से टैकल करते हुए दिखाई दिए। फाइनली दोनों में अच्छी खासी भिड़ंत देखने के मिलने के बाद सैंटोस एस्कोबार रोलअप को रिवर्स करते हुए मैच जीत जाते हैं। The blood line अब पत्तों की तरह बिखरती हुई लग रही है और the head of the table Roman Reigns भी इसे नहीं रोक पाएंगे। जिमी उसो का ब्लड लाइन से निकालने के बाद आज WWE universal champion Roman Reigns SmackDown में वापसी करेंगे। पिछले हफ्ते जे उसो के पास यूनाइटेड स्टेट चैंपियन जीतने का मौका था, लेकिन जिमी उसो को इस मैच में दखल देने का उल्टा असर हो गया। उस वजह से जे उसो इस मैच को हार गए। जे उसो को अपने भाई जिमी उसो और the blood line इन दोनों में से किसी एक का चुनाव करना होगा। आज रोमन रेन जे उसो और जिमी उसो के साथ बात करते हैं, दोनों में आनाकानी होती है। उसके बाद जे और जिमी उसो दोनों मिलकर रोमन रेन को सुपर किक देके ब्लड लाइन का खात्मा कर देते हैं। हम आ गए इस वीडियो की समाप्ति पर। आपको ये वीडियो कैसे लगा ये कमेंट में ज़रूर बताना और इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने को ना भूलना। Thank you.